कोई पंजाबी नहीं है, कोई हिंदू नहीं है, कोई मुस्लिम नहीं है, सभी लोग इक्वल हैं। Each individual can pray for his well being, और सभी लोग अपने लिए जो है प्रार्थना कर सकते हैं, अपने मतलब अपने वेल बीइंग, अपने जीवन को सही चलाने के लिए सब, सभी लोग भगवान से प्रार्थना कर सकते हैं, मंदिर जा सकते हैं, मस्जिद जा सकते हैं। They need not to depend upon the priest and on their rituals and sacrifice. किसी को भी पुजारी, मौलाना, गुरु, किसी को भी उन पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है और ना ही उनकी रिचुअल्स मीन्स अंधविश्वास और बलिदान पे डिपेंड होने की ज़रूरत है कि ये करो तो ये हो जाएगा, वो करो तो वो हो जाएगा। No, everyone can pray himself, herself to God. One must be kind to all creatures in this world and must not kill them. और हर एक को, जितने भी एनिमल्स क्रिएचर्स हैं इस वर्ल्ड में, सबके लिए दया भावना रखना चाहिए, उनको मारना नहीं चाहिए। जैसे कि बेटा हम बताते हैं आपको, महावीर स्वामी के जो फॉलोअर्स हैं Jainism, so they even don't kill the mosquitoes also, means वो मच्छर को भी नहीं मारते हैं, जो मतलब ट्रू फॉलोअर्स हैं। आजकल तो कोई नहीं बेटा, सभी जैन तो हैं बट उनकी टीचिंग्स फॉलो नहीं करते हैं। जो टीचिंग्स फॉलो करते हैं, जो उन्होंने अपने आप को सेक्रीफाइस कर दिया है, अपने आप को समर्पित कर दिया है, बलिदान कर दिया है, ठीक है ना, तो वो अब मच्छर तक भी नहीं मारते हैं। So they preach the philosophy of ahimsa. दोनों ने ही जो है अहिंसा के बारे में समझाया, that is live and let live, जियो और जीनो दो, जीने दो। They wanted people to practice charity. वो सब यही चाहते थे दोनों लोग कि लोगों में जो है दया भावना हो। They stress on honesty, good deeds and virtuous life as means for salvation. उन्होंने ये बताया कि जो है ईमानदारी, अच्छे काम और जो हमारी जो लाइफ है, गुण, मतलब हमारी लाइफ के अंदर जो गुण है, गुण होने चाहिए, ये सभी चीज़ें जो हैं हमें सेल्वेशन तक ले जाती हैं, मीन्स निर्वाण तक ले जाती हैं। एक ऐसा स्टेज जहाँ पे जो है ह्यूमन बीइंग जन्म और मृत्यु से छुटकारा पा जाता है, जिसको हम हिंदी में मोक्ष कहते हैं। Salvation means freedom from the cycle of birth and rebirth. Both Jainism and Buddhism believed in the doctrine of transmigration of the soul. दोनों ही जैनिज्म और बुद्धिज्म ये बिलीव करते थे कि जो सोल होती है, जो आत्मा होती है, वो ट्रांसमाइग्रेशन होती है, मतलब कि उनका शरीर तो मर जाता है लेकिन जो उनकी आत्मा होती है वो जीवित रहती है और वो रीबर्थ करके एक नया शरीर लेती है। This means that the body perishes but the soul may be born again and again. जो हमने बताया आपको कि बॉडी तो मर जाती है, डेथ हो जाती है, लेकिन जो सोल है वो जीवित रहती है, वो, वो अगेन एंड अगेन बर्थ ले सकती है।
They also believed in the doctrine of karma, और वो जो है जो कर्म, कर्म के बारे में भी जो है उनका विश्वास था। मतलब जैसा करोगे आप, as you sow as you reap. आप इंग्लिश में भी पढ़ते हैं ये as you sow as you reap, जैसा बोओगे वैसा काटोगे। तो मतलब अ-, अच्छे कर्म करेंगे तो अच्छा फल मिलेगा और बुरे कर्म करेंगे तो बुरा। जैसे कि आप बेटा स्टडी करते हो तो आप फर्स्ट आते हो, और अगर स्टडी नहीं करते हो तो फेल हो जाते हो। Cause for the decline of Jainism and Buddhism. But बेटा slowly slowly the time comes when Jainism and Buddhism decline slowly slowly. धीरे धीरे क्या हुआ कि मॉडर्न एज आती गई और जैनिज्म और बुद्धिज्म जो रिलीजन था वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगा। In spite of the missionaries activities of Jains and Buddhism, the two religions gradually saw a decrease. Even जो पाठशालाएँ चल रही थी, मिशनरीज चल रही थी, बुद्धिज्म और जैनिज्म एक्टिविटीज़ भी चल रही थी, सब फॉलो भी कर रहे थे, लेकिन एक ऐसा टाइम आया कि दोनों ही रिलीजन धीरे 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 डिक्रीज होने लगे उनके फॉलोअर्स, और ये रिलीजन कम होने लगा, धर्म जो है इसके फॉलोअर्स कम होने लगे। In the number of followers this was due to several reason. इसके भी पीछे जो है कुछ रीजन्स थे, हम आपको बताने जा रहे हैं क्यों जैनिज्म और बुद्धिज्म रिलीजन कम हुआ। They lost the royal patronage extended to them by emperors such as Ashoka, Kanishka, Harshavardhana and the Pala monarchs of Bengal. जैसे कि धीरे धीरे क्या हुआ कि अशोका, कनिष्का, हर्षवर्धन ये जो राजा थे, तो ये भी बेटा अपने एक टाइम पे आने पे जो है इनकी डेथ हो गई। तो वही हमने बताया कि बेटा जब हेड ऑफ फैमिली कुछ करता है तो वो हम भी करते हैं। अगर हेड ऑफ फैमिली कुछ करना बंद कर देता है तो वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है, ठीक है ना। तो यही चीज़ हुआ कि क्या हुआ बेटा, जब ये लोग डेथ हो गई, इनको, इनकी हो गई, तो धीरे धीरे जो है जो इनकी सब्जेक्ट्स थी, जो इनकी फैमिली मेम्बर्स थे, उन्होंने भी जो है धीरे धीरे फॉलो कम कर दिया। Emperor Ashoka had constructed the hundreds of viharas, resting places for monks. In Magadha, Kanishka had started the Mahayana form of Buddhism. और जो कनिष्क थे, देखो दो सेक्ट्स थे, हिनायाना एंड, अ, महायाना। तो जो कनिष्का थे उन्होंने महायाना सेक्ट्स फॉलो कर लिया, जिसमें कि मतलब मूर्ति की पूजा होती है। Kumar Gupta founded the Nalanda University and Harshavardhana encouraged Buddhism learning. The Palas had sent missionaries to Tibet in order to spread Buddhism. धीरे धीरे क्या हुआ कि जो हर्षवर्धन थे उन्होंने बुद्धिज्म को, लर्निंग को इनकरेज किया कि हाँ बुद्धिज्म को फॉलो करो। और जो पाला थे, राजा पाला या पाल कह सकते हैं, तो उन्होंने जो है, अ, मिशनरीज को तिब्बत भेज दिया कि वहाँ पे भी बुद्धिज्म रिलीजन फैल जाए। तिब्बत में तो अभी भी है बेटा।
B, in the course of time the monks got accustomed to an easy going life. धीरे धीरे क्या हुआ कि जो पहले के मॉन्क्स होते थे, अभी भी जैसे देखो बेटा पहले के पुजारी होते थे ऐसी लाइफ जीते थे, मतलब एकदम सिंपल लाइफ। उन्हें ना फ्रिज की ज़रूरत है, ना पंखे की ज़रूरत है, ना अच्छे, अ, ग्लो-, कपड़ों की ज़रूरत है, ठीक है, सिंपल लाइफ जीते थे। बट धीरे धीरे क्या, अब देखो जो अब ऐसे प्रीस्ट पुजारी और मौलाना और गुरु लोग हो गए हैं, धीरे धीरे मॉडर्न एज में आ गए हैं कि उन्हें जो है बाइक भी चाहिए, कार भी चाहिए। तो धीरे धीरे यही हुआ कि जो मॉन्क्स पहले जो पूरी तरह से अपने आप को जो है समर्पित किए हुए थे, अब वो धीरे धीरे जो है अपनी लाइफ को ईजी बनाने लगे कि मतलब इतना ज़्यादा वो नहीं करना चाहिए। तो they lived on charity, stayed in monasteries and seldom went out to people for alms. तो पहले क्या होता था कि मोनेस्ट्रीज में रहते थे और कभी-कभी जो है लोगों से भीख मांगने भी जाते थे। एल्म्स मीन्स भिक्षा भी होती है वैसे। Gradually they also began to show favours to students of the so called upper caste. धीरे धीरे क्या हुआ कि गौतम बुद्ध और महावीर ने तो ये हमें बताया था कि जो है there should be no caste system, everyone is equal, सब लोग बराबर हैं। लेकिन जो बाद में मॉन्क्स आए उनके जाने के बाद, ठीक है ना, जब वो अपने भगवान को समर्पित हो गए, ठीक है, उनमें लीन हो गए, तब जो मॉन्क्स थे, पुजारी लोग उनके थे जो फॉलो कर रहे थे, उन्होंने क्या किया कि जो अपर कास्ट से जो स्टूडेंट्स आते थे उनका ज़्यादा फेवर करने लगे, मतलब पार्शियलिटी होने लगी वहाँ पे। There was no equality between rich and poor student. धीरे धीरे क्या हुआ कि अमीर और गरीब जो स्टूडेंट थे उनके बीच में कोई इक्वलिटी ही नहीं रही है ऐसे। जैसे कि बेटा हम भी टीचर्स हैं, अगर क्लास में जो हैं जो अच्छे बच्चे हैं उनको ज़्यादा प्यार करें और जो मतलब थोड़ा सा वीक हैं या मतलब स्लो माइंडेड हैं उनको कम प्यार करें, तो ऐसे क्लास में क्या होगा, डिफरेंस हो जाएगा, है ना। तो ये नहीं होना चाहिए। तो इसी तरीके से जो जब ये उनकी क्लासेस में होने लगा, मोनेस्ट्रीज में होने लगा, तो वहाँ पे क्या उन्होंने फिर उस, अ, रिलीजन को फॉलो करना बंद कर दिया। With the coming of invaders from Central Asia who were followers of Islam, और इन्वेडर्स फ्रॉम सेंट्रल एशिया मतलब सेंट्रल एशिया से जो हैं घुसपैठिए भी आए। <laughs> घुसपैठिए मतलब और कह सकते हैं बाहरी लोग भी आए जो इस्लाम को फॉलो करते थे, ठीक है ना। तो a large number of monasteries were destroyed. उन्होंने क्या किया बेटा कि बहुत सारी मोनेस्ट्रीज को डिस्ट्रॉय कर दिया, तोड़ दिया, मंदिरों को तोड़ दिया। जैसे कि सोमनाथ मंदिर बेटा जो है आपका है, तो वहाँ पे सोमनाथ मंदिर जो है क्या किया था महमूद गजनवी ने, 16 टाइम्स अटैक किया और सोना वगैरह लूटा उसने, है ना, और मंदिरों को भी तोड़ा। इस तरीके से जो है इनकी भी मोनेस्ट्रीज को जो इस्लाम को फॉलो करते हुए धीरे धीरे मतलब जो है अटैक करके तोड़ दिया। तो ये सब रीजंस थे कि जैनिज्म और बुद्धिज़्म का जो फॉलोअर्स थे वो कम होते गए और ये धीरे धीरे इस्लाम सॉरी ये बुद्धिज़्म और जैनिज्म रिलीजन कम होता गया। Grants for the monks and monasteries were usually stop. Grants means जो अनुदान दिया जाता था, जो मतलब मोनेस्ट्रीज को चलाने के लिए और मॉन्क्स को जो है रखने के लिए जो गवर्नमेंट की तरह तरफ से या जो राजाओं लोगों की तरफ से जो अनुदान दिया जाता था, जो पैसा दिया जाता था, वो भी कम कर दिया गया। तो यही सब रीजंस थे बेटा जिससे कि जो है बुद्धिज़्म और जैनिज्म रिलीजन कम हो गया। तो आई होप बेटा you have understood properly and your homework is beta you have to find the exercise of this chapter and do it in your book. Thank you, have a nice day beta.